कि दूस्तों कैसे आप सभी आशा करता हैं सब बढ़िया होंगे दूस्तों आज आम बात करने वाले एक और इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में जो की आपको देखने को मिलेगी हीरो कंपणी की तरफ से वैसे तो hero company के पास already बहुत सारे electric scooters है लेकिन उतनी ज़्यादा sales नहीं होती क्योंकि वो you know on and on average scooters है आप अगर थोड़ा premium scooter देखने जाएंगे तो hero के पास कोई भी ऐसा premium scooter नहीं है तो hero के तरब से एक अच्छा खास अपडेट आया hero बहुत जल्द एक company के साथ tie up करने वाला है जिसका नाम है gogoro वो company अपनी जो electric scooter है जो design है वो design इंडिया में sale करेंगे via hero और hero को network आप लोगो पता यह all over इंडिया में one of the best आपको देखने को मिलता in two wheeler manufacturing department और अगर इसे साब से देखेंगे तो यह गाड़ी बहुत जल्द आपको भारत में देखने मिलेगी gogoro के पास already बहुत सारी गाड़िया है जो कि electric scooter बोलते है जिसको लेकिन company सरिफ इंडिया में तीन variant इलाएगी series 1, series 2 series 3 यह total तीन गाड़ी जो gogoro hero की थू इंडिया में launch करने वाला है हाला कि अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी की यह गाड़ी बहुत अच्छी देखने में लगती है पूरा LED setup है digital instrumentation देखने मिलते ही प्लस यहाँ पे जो इसका weight है वो भी काफी कम है और इसमें एको चीज बोला जा रहा है कि जो material use होगा उसमें से maximum material recycle material है that means यह गाड़ी recycle हो सकती है हाला कि ऐसा नहीं है कि मजबूत नहीं रहेगा मजबूत भी गाड़ी आपको देखने मिलेगी उसके अलावा भी आपको recycle products भी मिलते हैं अब बात करें इसके headlight LED headlight, LED detail light, LED indicators alloy wheels front and rear में देखने मिलता है इसमें कुछ hub motor भी setup मिलेंगे एंड कुछ के आपको brushless motor भी देखने मिलेंगे जो कि build drive से rear wheel move होगा इस गाड़ी के अगर में एक गाड़ी के अगर में बात करता हूँ तो इसमें एक चोटा सबसे चोटा wheelbase वाली भी एक scooter है जिसका नाम है gogoro 254 mm का इसका wheelbase है ultra low seat height है 740 mm है ultra इसमें weight देखने मिलता है 80 kg और काफी slim scooter भी है बैटर की बात करें तो यहाँ पर सुनने में है कि swipeable battery है यहाँ पर जो battery आप घर पर भी charge कर सकते है साथ ती साथ hero अपने charging station भी provide करने वाला है जो भी उनके service station है all over India में तो वहाँ पर भी यह अपनी charging प्रोवाइड करने वाल है तो yes यह भी एक अच्छा initiative है hero के तरब से hero यह tie up कर रहा है गोगरों के साथ अगर मैं इस गाड़ी की बात करूँ तो 3 kWh का आपको motor देखने मिलेगा top speed 45 km पर आवर से लेके 90 km पर आवर तक का है वो depend करता है कि कौन सी model ले रहा है series 1, series 2, series 3 में base model की बात कर रहा हूँ 85 km का range आपको देखने मिलता है charging time 2.5 hours की है telescope pick fork, dual suspension setup rear में front end rear में disc brake, combi brake system के साथ आपको देखने मिलेगी हाला कि company ने ये नहीं बोला है कि कभी launch होने वाली है लेकिन इनका tie up हो चुका है और hero ने सीधा बोल ले है कि मैं ये गाड़ी launch नहीं करूँगा लेकिन आपकी थूरू ये गाड़ी launch होगी, मतलब गोगोरो company की थूरू ये launch होगी and hero इसमें आपको infrastructure प्रवाट करेगा होल ओवर इंडिया में, तो ये total overall इस गाड़ी के उपडेट थी प्लस इसमें subsidy भी मिलेगा, ये my facility भी आपको देखिए मिलेगी and hero के service station में ये गाड़ी service होगी तो आशागर तो आपकी वीडियो समझ में आओगा और अच्छा लगा तो please like, share, subscribe जरू करेगा मिलते अगले वीडियो में, जय हींद